वेलकम टू फुल्मी बीट प्रियांका चोप्रा दस काईज पिंकी शूटिंग खतम कर अपने ससुराल नियॉयॉक वापस चली गई है नियॉयॉक पहुच कर उनकी खुशी का ठिकाना नहीं है गर पहुचने की खुशी उनके चेहरे पर साफ नजर आ रही है प्रियांका ने सोशल मीडिया पर एक सेलफी फोटो भी शेयर की है इस तस्वीर में प्रियांका चोप्रा किसी का हाथ थामे बैठी है उनका हाथ पकड़े हुए पोस देना सेंटर ओफ अट्राक्शन बना हुआ है ऐसे में चर्चा हैं कि प्रियांका ने जिनका हाथ थामा हुआ है वो और कोई नहीं बलकि निक जोनस ही है और प्रियांका के चहरे पर स्माइल भी इस बात को साफ जाहिर कर रही है कि वो निक जोनस से मिलकर बेहदी खुश है प्रियांका ने फोटो शेयर करते हुए लिखा है होम स्वीट होम निक जोनस प्रियांका की बहुत ही केर करते हैं उनका खूब वायरल हुई थी, बता दे कि प्रियांका जा स्काई स्पिंग की शूटिंग के लिए मुंबई आई हुई थी और अब वो अपने घर यानी की नियू यॉक पहुच गई है, 11 अक्टूबर को उनके फिल्म रिलीज होगी, सुनाली बोस ने फिल्म का निर्देशन किया है, फिल्म को बनाया है रानी स्कुरूवाला और सिधार्ट रोय कपूर ने, फिल्म में प्रियांका चोपडा फरहान अक्तर और जायरा वसीम एहम भूमिका में हैं प्रियांका फरहान जायरा के मम्मी बाबा की भूमिका में होंगे जायरा वसीम आईशा की भूमिका में नजर आएंगी फिलाल दो इस वीडियो में बस इतना ही है कैसे लगी है आपको ये वीडियो हमें कमेंट करकर जरूर बताईएगा इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा